दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जो टेक्निक देने वाला हूँ, इस टेक्निक से एक छोटा सा बच्चा भी बहुत ही professional logo ईजिली बना पाएगा। यहाँ पे मैं आपको लोगो डिजाइनिंग की टेक्निक तो बताऊंगा ही, और साथ ही साथ मैं आपको लोगो किस तरीके से बनते हैं ये भी मैं आपको सिखाऊंगा। दोस्तों आप अपने लिए लोगो तो बना ही सकते हो, और साथ ही साथ आप लोगो बना करके किसी अपने क्लाइंट को या फ्रीलांसिंग काम भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं सब कुछ आपको इसी एक वीडियो में सिखाने वाला हूँ, तो फटाफट चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको लोगो डिज़ाइन करने से पहले दो से तीन चीज़ें आपको हमेशा याद रखनी है, तभी आपका लोगो professional logo दिखेगा। सबसे पहली बात आपको जो याद रखनी है वो कि आपको ज़्यादा कलर नहीं लेने हैं, और दूसरी बात आपको याद रखनी है कि आप जो भी फॉन्ट यूज कर रहे हैं वो फॉन्ट आप हर जगह यूज करेंगे, तो ध्यान से आप फॉन्ट को यूज करिए, क्योंकि पूरी वेबसाइट आपकी, अगर आप पूरी वेबसाइट बनाते हो या आपने कोई डिज़ाइन भी करते हो तो वही सेम लोगो का मैं आपने जो टेक्स्ट यूज किया है वो टेक्स्ट और कलर दोनों सब जगह पे यूज होता है। और आपको कलर जब भी आप डिसाइड करें ना, दो से आपको ज़्यादा कलर नहीं लेना है। अगर आपको और ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है तो आप तीन कलर भी ले सकते हो, बट इससे ज़्यादा कभी कलर यूज नहीं करना है। यहाँ पे मैं आपको कुछ पॉपुलर ब्रांड के मैं लोगो दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसे आपको यूट्यूब दिख रहा होगा, ये पुराना वाला लोगो आपको दिख रहा है। अभी नया आपने जो लोगो देखा होगा यूट्यूब का, वो सिंगल कलर ही है, उसमें रेड कलर है आपका और वाइट कलर है, दो कलर को ही यूज करके बनाया है। यहाँ पे आप बहुत सारे लोगों के मैंने निकालने की कोशिश करी, आप इनको अगर देखोगे ये कुछ पुराने हैं, अगर मैं इनको देख लेता हूँ, जैसे ये कुछ नए हैं। इसमें आप नाइकी का देखोगे केवल ब्लैक कलर आ रहा है, इसमें सोनी का है, एडिडास का है, तो आप कलर वगैरह देखोगे तो बहुत सारे कलर यूज नहीं करे हैं। तो ये चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है कि ज़्यादा कलर आपको यूज नहीं करना है। और एक चीज़ जो आपको ध्यान देनी है वो ये कि आपका जो लोगो होता है वो ब्लैक एंड वाइट में अगर हम प्रिंट कर रहे हैं तो अच्छा दिख रहा है या नहीं, ये भी चीज़ आपको ध्यान देनी होती है। अगर मैं यहाँ पे जैसे कुछ लोगों का अगर मैं ब्लैक एंड वाइट कलर या मैं सर्च ही कर लेता हूँ, यहाँ पे देखो ये आपको दिख रहा है, यहाँ पे मैंने बहुत सारे लोगों का यूज करा है, यहाँ पे ओपन करा है। ओके, सो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बहुत सारे ये बड़ी बड़ी कंपनी है, इनका अगर ब्लैक एंड वाइट आप लोगो देखोगे तब भी आपको पता चलेगा कि हाँ ये इस कंपनी का लोगो है। तो आप जो भी लोगो बना रहे हैं मेक श्योर करें कि उसका वाइट कलर या ब्लैक कलर वर्जन जो है वो प्रॉपर तरीके से दिखना चाहिए। तो थ्री डी लोगोस वगैरह जो होते हैं वो आपका मेन लोगो कभी नहीं होना चाहिए। हाँ कोई लोगो है आपका, जैसे उसको आप लाइटिंग वगैरह रख रहे हो, कहीं पे आप उसको लगा रहे हो तो वहाँ पे आप थ्री डी लगा सकते हो, बट वो मेन लोगो नहीं होना चाहिए। ये चीज़ हमेशा याद रखिए।
सो, अब हम लोग चलते हैं लोगो कैसे बनाना है। तो सबसे पहले आप क्रिएट डिज़ाइन पे आइए, यहाँ पे आप लोगो सर्च भी कर सकते हो तो भी आप यहाँ पे ले पाओगे, या फिर 500 इंटू फाइव हंड्रेड आप साइज ले सकते हो। अगर आपको बड़ी साइज लेना है तो बड़ी साइज भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको डिज़ाइनिंग टेक्निक बता देता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे लोगो आपको दिख रहे होंगे, ये लोगो आप अपने डिज़ाइन में यूज कर सकते हो या फिर इसके अलावा आप सर्च करके भी ले सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं एजुकेशन जैसे दिख रहा है, मैं एजुकेशन ही सर्च कर लेता हूँ, एजुकेशन से रिलेटेड कोई लोगो ले लेता हूँ। मैं ये वाला लोगो ले ले रहा हूँ, पहला वाला। कोई भी आप लोगो ले लीजिए, इजीली आप बना पाओगे। जैसे मैंने ये ये लोगो ले लिया, ठीक है, और एक काम कर रहा हूँ मैं, एक और यही मैं लोगो ले ले रहा हूँ, ठीक है। एक एक सेकेंड, ये वाला आ गया और यहाँ पे मैं ये वाला ले ले रहा हूँ, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं है अब, क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो लोगो बनाने वाले हैं वो स्क्रैच से बनाने वाले हैं। यहाँ पे मैं आपको टेक्निक बताने वाला हूँ। इसको मैं कॉपी करता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं यहीं पे आकर के कंट्रोल we कर देता हूँ, ठीक है। ये एक जैसे मैंने ले लिया। अब इसको थोड़ा हमें अलग बनाना है, क्योंकि नॉर्मल क्लिक करके तो कोई भी यूज कर रहा है, तो थोड़ा सा अलग आपका होना चाहिए, तभी आपका लोगो एक यूनिक लोगो दिखेगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं अनग्रुप कर ले रहा हूँ। और अगर आपको बेसिक Canva नहीं आता है तो बेसिक पे मैंने tutorial बना रखा है, प्लीज़ आप उसको देख लीजिए। यहाँ पे मैं आपको Canva नहीं सिखाने वाला कि Canva किस तरीके से यूज होता है। तो इसको मैं एक काम करता हूँ, इधर ले आता हूँ, ठीक है। और ये वाला मुझे कलर तो अच्छा लग रहा है, बट जो कॉम्बिनेशन है वो मुझे मज़ा नहीं आ रहा है। यहाँ पे मैंने इतना सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, आधा इससे ले लिया, आधा वहाँ से ले लिया। इसका हम लोग कलर भी चेंज कर लेते हैं और कलर मैं इस टाइप से ही ले ले रहा हूँ, ये थोड़ा अच्छा लग रहा था। और अंदर का जो है इसमें भी हम सेम यही वाला कलर फिल कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारा लोगो का जो आइकन है वो डिज़ाइन हो चुका है। अब मुझे लोगो बनाना है, तो लोगो के लिए मैं कोई टेक्स्ट बना ले रहा हूँ, ट्रेनिंग, ओके सो ट्रेनिंग, और इसका मैं एक और कॉपी कर ले रहा हूँ और इसको मैं डाल दे रहा हूँ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, ठीक है। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का एक हम लोगो बना रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे ट्रेनिंग ले लिया, देन इंस्टीट्यूट ले लिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर ले रहा हूँ, ठीक है। ये ट्रेनिंग आ गया और सेम इसी तरीके से मैं इंस्टीट्यूट को भी ले ले रहा हूँ। अब इसमें आप क्या कर सकते हो, सबसे बेस्ट पार्ट मुझे एक चीज़ लगता है, मैं कर, क्या करता हूँ, जब भी कोई डिज़ाइन बना रहा होता हूँ, एक ये सिंपल डिज़ाइन है, आप अपने लिए भी कर सकते हो और किसी कस्टमर के लिए भी करके दे सकते हो। ये आपका लोगो बन चुका है। इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, कलर भी ये वाला डाल देता हूँ, दूसरा कलर जो मैंने लिया हुआ है। अब ये आप देख रहे होगे आपका एक लोगो बन के डिज़ाइन हो चुका है। अब अगर इसको थोड़ा और अच्छा बनाना है, आपको थोड़ा और अट्रैक्टिव लोगो बनाना है, तो एक काम आप और कर सकते हो। मैं थोड़ा सा इसको इसके पास ला रहा हूँ, ठीक है, और थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ। एक चीज़ अक्सर आप कर सकते हो किसी के साथ भी, अब इसमें आप देखो इनको मिला सकते हो, कोई भी वर्ड आप ले सकते हो। जैसे यहाँ पे टी और आई मुझे लग रहा है इसको मैं मिला सकता हूँ, या फिर इस वाली आई को इस आई से मैं मिला सकता हूँ, या इस यू को इस आई से मिला सकता हूँ। तो इस टाइप के आप वर्ड भी मिला सकते हो। फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, इस आई को मिलाने की कोशिश करता हूँ। ये तोमर है, ठीक है, इस आई को, और ये आ चुका है। अब मैं इसको बिल्कुल मिलाऊंगा नहीं और मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। एक रेक्टेंगल लेकर के मैं मिलाऊंगा, तो मैं रेक्टेंगल ले ले रहा हूँ एक, ठीक है, ये रेक्टेंगल आ गया मेरा, और इसकी मैं थोड़ी सी साइज छोटी कर ले रहा हूँ, ठीक है, और बाहर क्लिक करके एक बार, ओके, सो ये हमारा आ चुका है। यहाँ पे सेम इसी की मैं साइज ले करके और यहाँ पे मैंने रख दिया, ठीक है, और यहाँ पे मुझे चाहिए इसमें कलर सेम मैं वही फिल कर ले रहा हूँ ताकि एक जैसा दिखे। अब ये थोड़ा सा इसकी हमें अलाइनमेंट और टेक्स्ट वगैरह के साथ काम करना पड़ेगा। ओके, सो ये साइज थोड़ा सही नहीं दिख रहा है, तो इस आई को अभी हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको मैं हटा ही देता हूँ आई को, ठीक है। आई को हटाने के बाद इंस्टीट्यूट को मैं इधर रख दे रहा हूँ, और इसी को जो मैंने अलग से रेक्टेंगल लिया था इसको पकड़ के मैं यहाँ तक खींच करके ले आ रहा हूँ ताकि ये सेम लगे, बिल्कुल सेम ही साइजेस हो, कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। ये हमारा अलग से आई डिज़ाइन हो गया, और ये आपको लग रहा होगा ये एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हो गया। ऐसे मैंने अपने एक कस्टमर का भी बनाया हुआ है, वो भी लगभग मुझे वैसे ही फीलिंग आ रही है जैसे मैं वही सेम बना रहा हूँ। और ये थोड़ा सा मुझे चाहिए, ऊपर थोड़ा सा ले आता हूँ, नहीं ज़्यादा हो गया, ठीक है। इसके मुझे अप्रोक्स चाहिए, और इसके लिए शिफ्ट आर करके आप रूलर्स वगैरह भी ले सकते हो। रूलर से आपको पता चल जाएगा कि ठीक है हमारा सही तरीके से ये आ रही है डिज़ाइन या नहीं आ रही है। थोड़ा सा मैं बड़ा कर ले रहा हूँ, यहाँ पे हमारा आई आ रहा है, तो इसको मुझे थोड़ा सा नीचे करना है, ठीक है। ये हमारा कॉम्बिनेशन बन गया, यहाँ पे भी हमारा बराबर हो चुका है, और ये तो ऑब्वियसली बराबर होगा ही। अब मुझे क्या करना है, इसको भी आइकन को भी मुझे सेम वैसे ही इसी के अंदर लाना है, तो मैं इसको छोटा करके और इसी के अंदर ही ले आ रहा हूँ ताकि वो सही से लगे, ठीक है। ये हमारा हो चुका है, और शिफ्ट आर करता हूँ तो ये हमारा एक लोगो बन करके तैयार हो चुका है। पूरा हम लोगों ने स्क्रैच से ही बनाया है ये लोगो। अगर मैं थोड़ा सा इसको छोटा करूँ, कंट्रोल जी कर लेते हैं ग्रुप, और ये हमारा एक लोगो बन करके तैयार हो चुका है। इस टाइप से आप बहुत सारे लोगो बना सकते हो। अभी एक ये लोगो है, इसके अलावा मैं और आपको लोगो दिखाता हूँ, और इसको आप एक्सपोर्ट करेंगे बढ़िया से, आप पीएनजी में एक्सपोर्ट करके यूज कर सकते हो, कहीं पे भी आप इसका लगा सकते हो। अब अगर मैं इसका केवल और केवल मैं ब्लैक वर्जन भी अगर मैं लेता हूँ तो, और फिर इसके बाद हम देखते हैं ये ब्लैक वर्जन में किस तरीके से दिखता है, ठीक है। इसका भी मैं कर लेता हूँ, ठीक है, अनग्रुप, और इसमें थोड़ा सा मुझे ये डिफरेंस लग रहा है, ये थोड़ा सा हमारा अलग आया हुआ है, तो इसको आप प्रॉपर तरीके से कर ले। जितना आप अच्छे से डिटेलिंग में काम करेंगे उतना आपको अच्छे से ये दिखेगा। हल्का सा मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा मैं कहीं ना कहीं इसको, एक सेकेंड, इसको और बड़ा अगर करेंगे तो ये हमें पता चल जाएगा। जितना देखो लोगो क्या होता है, लोगो में आपको डिटेल में बहुत ध्यान देना होता है। जो आपकी डिटेलिंग है उसको आप प्रॉपर तरीके से करके रखें। अगर ये नहीं आ रहा है तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको ही यहाँ पे ले आ रहा हूँ और अभी हमारा जो है एक जैसा ही लगेगा। थोड़ा सा इधर भी बढ़ा ले रहा हूँ। अब ये टी ही पूरा एक जैसा हो चुका है हमारा। और इसमें लेकिन मुझे एक काम और करना पड़ेगा, कंट्रोल डी, इसका एक डुप्लीकेट लेना पड़ेगा और इसको भी मैं ओके सो अभी आपको दिख रहा होगा ये सिमिलर है, अब ज़्यादा बड़ा नहीं लग रहा है, सेम ही आ रहा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। आपका ये तोमर इंस्टीट्यूट हो गया और इसको आप इजीली एक्सपोर्ट भी कर पाओगे, ये आपका बढ़िया से लोगो लगेगा, ठीक है। और इसका अगर मैं आपको ये वर्जन है, इसका मैं एक और वर्जन आपको बना करके दिखाता हूँ। सेम इसकी कॉपी कर ली मैंने और कॉपी करने के बाद इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें केवल और केवल ब्लैक कलर ही रख रहे हैं, ठीक है। इसमें भी मैं ये कलर ले ले रहा हूँ और इसमें भी सेम ही कलर मैं यूज कर रहा हूँ पूरे लोगों में। ओके दोस्तों, सो यहाँ पे मैंने इसका कुछ कलर वगैरह चेंज करा है, इसका मैंने ब्लैक वर्जन भी बनाया है और ये वाइट वर्जन भी है। अब अगर आप देखोगे इस लोगो को, ये हमारा मेन कलर है और इसको अगर मैं किसी भी कलर में अगर मैं बदल रहा हूँ तो ये बहुत ही विजिबल हमारा हो रहा है, सेम उसी तरीके से दिख रहा है। अब ये मैं कहीं पे भी प्रिंट कर सकता हूँ। तो इस तरीके के अगर आप लोगो बनाते हैं तो ऑब्वियसली ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव रहते हैं। कोई भी आप कलर वगैरह ले सकते हो। यहाँ पे मैं एक आध और आपको कलर बना करके दे देता हूँ। जैसे अभी तो चलो ठीक है, मैंने एजुकेशन सर्च करा था, अभी मैं क्या कर रहा हूँ फिर से कोई सर्च कर लेता हूँ। जैसे मैं रियल इस्टेट ही सर्च कर ले रहा हूँ, ठीक है। अब रियल एस्टेट से रिलेटेड मैं आपको एक क्विक बना करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं आकर के, ठीक है, कोई मैं लोगो ले ले रहा हूँ और एक सेकंड में कोई अच्छा सा देख लेता हूँ। और अगर नहीं भी है तो दोस्त आप खुद से भी बना सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे आकर के ही बनाना है। देखो यहाँ पे आर्किटेक्चर और काफ़ी सारे लोगो हैं, मतलब इसमें इतनी अच्छी अच्छी डिज़ाइंस होती हैं, उनको आप डायरेक्ट भी यूज कर सकते हो अगर आपको अलग से नहीं बनाना है। जैसे एक मुझे ये डिज़ाइन मैं उठा ले रहा हूँ, ठीक है, इसको एडिट हम लोग कर लेंगे। और इसके अलावा कोई और मैं देख लेता हूँ, ठीक है, ये ये वाली मुझे लग रही है, ठीक है, ये वाली भी मैं ले ले रहा हूँ बैक हो करके। और अगर कोई मुझे और लगती है, ओके ना, ठीक है, ये कि ये वाली भी हम लोग ले सकते हैं, बट ये उतनी अच्छी नहीं लग रही है। ठीक है, ये कि ये ले लेते हैं क्योंकि हम लोगों ने, और इसमें मैंने कंट्रोल जेड एक नया पेज ले करके, और कहाँ गया जो मैंने सेलेक्ट किया हुआ था, लेट मी इसको क्लिक करेंगे, नीचे आ रहा था। ठीक है, ये वाला मैंने ले लिया है। अब मुझे इस टाइप से डिज़ाइन बनानी है, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसको मैं उठा करके और ऊपर ला रहा हूँ। ठीक है, और ये वैसे आप डायरेक्ट भी बना सकते थे, ये ऊपर वाला चलो इसको मैं छोड़ दे रहा हूँ, ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, उससे अच्छा ये अब मुझे मिल गया है। ठीक है, तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं डिलीट कर दे रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसको ले ले रहा हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मैं सेम डिज़ाइन के साथ मैं इसको ले आ रहा हूँ। बेसिकली यहाँ पे ऊपर की डिज़ाइन बनी है तो मैं इसको भी हटा दे रहा हूँ। ठीक है, इसको भी हटा दे रहा हूँ, बस ये लाइन मुझे चाहिए। तो ये लाइन आप अलग से भी बना सकते थे, यहाँ पे भी आप कर सकते थे। इसको अगर मैं नीचे ले आऊँ थोड़ा सा और इसको मैं पकड़ के यहाँ पे अगर मैं रख देता हूँ, ठीक है, और थोड़ा सा नीचे लाते हैं। ठीक है, ये आ गया। अब यहाँ पे मॉडर्न और मॉडर्न के बाद रियल एस्टेट ग्रुप, ये दोनों आ चुके हैं। ठीक है, मॉडर्न रियल एस्टेट, जैसे ये हो गया मॉडर्न हो गया, मॉडर्न रियल एस्टेट ग्रुप, तो ये मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ। इसको थोड़ा सा इधर ला करके और इसको मैं बड़ा कर दे रहा हूँ। अलाइनमेंट लेफ्ट साइड ग्रुप को, ये क्या है, ये ये तो पता नहीं क्या आ रहा है। इसको अगर मैं बड़ा करूँ, साथ ही साथ इस लाइन को भी मैं बड़ा कर ले रहा हूँ शिफ्ट के साथ। ओके, सो यहाँ पे आप देख रहे होगे कितना यूनिक हमने अपना लोगो बना लिया है और ये 100% हमारा ही लोगो है, क्योंकि बहुत सारे एलिमेंट को यूज करके मैंने अपना एक लोगो बनाया है। तो इस तरीके से आपको लोगो बनाना, ऐसा नहीं करना है कि किसी भी लोगो को उठा करके आपको बना लेना है। आप दो तीन पीस आप उठाइए, दो तीन चीज़ें आप उठाइए और उठा करके आप इजीली अपना बना सकते हो। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक तो बनता है, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार करो यार भाई, बहुत ही अमेजिंग वीडियोस आने वाली हैं। Bye bye, signing off.